इस समय इंटरनेशनल market में ज़बरदस्त गिरावट के की वजह से भारतीय बाजारों में भी बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। सेंसेक्स पाँच सौ पॉइंट नीचे और निफ्टी इस समय सवा सौ पॉइंट नीचे है और इसकी मुख्य वजह दो यहां पर निकल कर आ रही हैं। पहला तो फिच ने यहां पर यू एस सॉवरेन की रेटिंग को कम किया है, जिसकी वजह से टेन ईयर बॉन्ड यील्ड जो है वो अट्रैक्शन में आ गई है। दूसरी तरफ है कि मैन्युफैक्चरिंग data यहां पर खराब होने की वजह से एक इम्पैक्ट जो यू एस का आया उसकी वजह से अब इंडियन market में भी उसका असर देखने को मिल रहा है। इस समय निफ्टी के अगर पचास स्टॉक की बात की जाए तो पैंतालीस स्टॉक निगेटिव ट्रेड हो रहे हैं। साथ ही सेंसेक्स के तीस स्टॉक में से अट्ठाईस स्टॉक में जबरदस्त गिरावट देखने को मिल रही है और ये गिरावट अभी बढ़ सकती है क्योंकि इस समय इंपॉर्टेंट लेवल है उन्नीस हज़ार पाँच सौ का। अगर निफ्टी का ये उन्नीस हज़ार पाँच सौ का लेवल टूटता है तो कहीं ना कहीं से टेक्निकल सेटअप जो है वो खराब होता हुआ नजर आएगा और शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेजेस यहां पर सेल जनरेट करते हुए नजर आ रहे हैं। तो आगे आने वाले समय में M A C D, R S I इन सभी टेक्निकल इंडिकेटर्स पर क्लियर कट गिरावट देखने को मिलेगी। क्योंकि फंडामेंटल हालात यहां पर खराब हैं तो आने वाले market के इस पूरे के पूरे सेक्टर में profit बुकिंग अभी हावी हो सकती है। सेक्टर स्पेसिफिक यहां पर अगर देखने की कोशिश करें तो आज चाहे वो I T हो, चाहे बैंकिंग, फार्मा, एनर्जी, पावर, सभी सेक्टर्स में सेलिंग का ही प्रेशर देखने को मिल रहा है। अभी भी रुकावट यहां पर नहीं देखने को मिल रही है और जैसे हालात बनते जा रहे हैं अगर यहां पर सेल ट्रिगर होता है तो इंडियन Equity market में भी बड़ी गिरावट के संकेत यहां पर बन सकते हैं। इस समय फंडामेंटल नंबर्स भारत के उतने इंपैक्ट नहीं कर रहे जितने कि अंतर्राष्ट्रीय बाजारों का इंपैक्ट यहां पर कर रहा है। इस समय डाउ जोन्स, नैस्डैक का जो असर रहा वो भारतीय बाजारों में बढ़ता हुआ सा नजर आ रहा है। अब क्लोजिंग के समय पे अगर market यहां पर थोड़ा सा संभलता है तो कल के दिन भी यहां पर प्रेशर देखने को मिल सकता है। फिलहाल अभी के हिसाब से अगर देखते हैं तो अक्रॉस the market selling है और इस समय इन्वेस्टर को थोड़ी सी यहां पर जो अपनी बाइंग मोमेंटम उसको रुकना चाहिए, क्योंकि अभी तक के आंकड़ों को अगर समझे तो यहां पर एफ I eyes भी सेलिंग के सेलिंग करते हुए नजर आ सकते हैं।